Hello and welcome to my channel guys, Teensanity में आप लोग का स्वागत है। और आज का वीडियो है मूवर मोड वीडियो। ये एक Workout Program चल रहा है जिसका वीडियो आप देख रहे हो। ये सेकंड वर्कआउट प्लान है उस Workout Program का। पहला था बिगनर प्लान जिसका नाम था स्टार्टर मोड, ये है intermediate प्लान जिसका नाम है मूवर मोड। अगर आप लोग कुछ टाइम से वर्कआउट ऑलरेडी कर रहे हो और कुछ महीनों से आप लोग कुछ पुशअप्स वगैरह कर रहे हो, थोड़े पुलअप्स वगैरह कर रहे हो, तो आप लोग ये वाला प्रोग्राम फॉलो करोगे। और आप लोग ये वाला प्रोग्राम फॉलो करने के लिए बेसिक क्राइटेरिया है कि आप लोग एटलीस्ट 20 तक पुशअप्स कर लेते हो और कुछ 10 एक पुलअप्स भी कर लेते हो। अगर आप वो कर सकते हो तो फिर आप लोग इस प्रोग्राम के लिए वैलिड हो, आप लोग ये चीज़ कर सकते हो। तो ये प्रोग्राम जो है मूवर मोड प्रोग्राम, वो मैंने अपने 90 डे चैलेंज में 30 दिन के बाद करना शुरू किया था। अगर आप लोग को पता नहीं, मैंने एक 90 डे चैलेंज करा था घर पे ही लॉकडाउन के अंदर, जिसमें मैंने अपने आप को ट्रांसफॉर्म करा है। वो वाली वीडियो देखने के लिए आप यहाँ पे जो लिंक आएगा वहाँ पे दबा देना। अगर आप लोग ने ऑलरेडी वीडियो देख ली है तो आप लोग को पता है कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। तो हाँ, वही वाले प्रोग्राम में मैंने 30 डेज के बाद जो पीरियड था 31 टू 60 डेट तक ये वाला प्रोग्राम फॉलो करा है, जिसमें मैंने क्या किया था कि डबल अप कर दिया था वर्कआउट को। पहले मैंने जो 30 दिन थे बस अपनी बॉडी को रेडी करा कि चलो चलो अभी हम लोग को वर्कआउट करने का है, अभी हम लोग पेन बेयर करेंगे और ज़्यादा पेन बेयर करेंगे, ऐसा करके। तो फिर सेकंड पार्ट जो है ये intermediate प्लान उसी तरीके से बनाया था मैंने कि अभी मेरे को अगर पहले एक बीटिंग मिल रही थी, अभी डबल बीटिंग मिले। तो मैंने क्या किया कि मैंने प्रोग्राम्स भी ऐड कर दिए। मतलब पहले सिर्फ मैं एक एक बॉडी पार्ट एक दिन कर रहा था, इस वाले प्रोग्राम में मैंने दो दो बॉडी पार्ट्स एक ही दिन करे हुए हैं और ज़्यादा फ्रीक्वेंसी से भी हिट करे हुए हैं। तो ऐसे रफली बताऊंगा तो बहुत देर लग जाएगी, मैं आपको स्पेसिफिकली बता देता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें मैंने कैसे कैसे करी हुई है, उस हिसाब से आप लोग को पता चल जाएगा कि कैसे क्या चीज़ करी हुई थी मैंने। तो मूवर मोड प्रोग्राम में भी मैंने छः के छः दिन वर्कआउट करा हुआ था, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday तक, और संडे एक रेस्ट डे होता था। और मूवर मोड में बस डिफरेंस इतना था कि मैंने एक एक बॉडी पार्ट का वर्कआउट नहीं करा था, दो दो बॉडी पार्ट का वर्कआउट एक ही दिन में करा था। तो जैसे कि स्टार्टर मोड में पहले दिन मैंने सिर्फ पुशअप्स करे थे, यहाँ पे मैंने पुशअप्स प्लस स्क्वाट करे हुए हैं। ट्यूसडे को बाइसेप्स प्लस ट्राइसेप्स करे हुए हैं, शोल्डर प्लस शोल्डर की दो एक्सरसाइजेस करी हुई है, शोल्डर एक ही रखा है मैंने, शोल्डर को किसी के साथ ऐड नहीं किया। थर्सडे को मैंने प्लैंक और रशियन ट्विस्ट करा है, मतलब एब्स को भी दो एक्सरसाइज से ट्रेन करा है। और फ्राइडे को और सैटरडे को मंडे ट्यूसडे का रूटीन फॉलो वापस करा है। ये सारा जो मैंने अभी बताया आपको, ये रूटीन मैं डिस्क्रिप्शन में अच्छे से लिख दूंगा और आप लोग को वीडियोस के थ्रू पता चल ही गया होगा कि किस तरीके से मैंने क्या करा हुआ है। एक बार वापस बता देता हूँ, मूवर मोड में मंडे को पुशअप्स प्लस स्क्वाट, ट्यूसडे को bicep curl plus tricep dips, Wednesday को Shoulder presses plus shoulder raises, मतलब प्रेस करते जाना और रेज भी करते जाना आपको। फिर प्लैंक और रशियन ट्विस्ट एब्स के लिए थर्सडे को, फ्राइडे को पुशअप्स और स्क्वाट वापस मंडे वाला रूटीन आ गया। फिर सैटरडे को bicep curl plus tricep dips वापस ट्यूसडे वाला रूटीन आ गया। तो यही वाली चीज़ थी। जो यहाँ पे क्या है कि जो चार बॉडी पार्ट्स है वो दो बार हफ्ते में ट्रेन हो जा रहे हैं और एब्स और शोल्डर्स भी एक एक बार ट्रेन हो रहे हैं पर डबल फ्रीक्वेंसी से ट्रेन हो रहे हैं। इसमें रेप्स वगैरह भी मैंने डाल दिए होंगे तो आप लोग को पता चल गया होगा कि फ्रीक्वेंसी कैसे बढ़ी है फर्स्ट टाइम से सेकंड टाइम में, फर्स्ट प्लान से सेकंड प्लान में कैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ी है। अभी ये जो मैंने रेप्स वगैरह डाले होंगे वो मेरे हिसाब से डाले होंगे, ठीक है, मैंने किस हिसाब से करा था। और अगर आप इतने रेप्स हिट नहीं कर पाते या फिर इतने बहुत आसानी से हिट कर लेते हो तो आप नेक्स्ट वाले प्लान पे ही जा सकते हो, या फिर अगर ये आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है तो फिर आप जो पिछला वाला प्लान था उस पर स्विच हो सकते हो। पर आप कहीं करीब हो, पाँच एक रैप इधर उधर है, तो फिर आप यही प्रोग्राम पे स्टिक करो और यही प्रोग्राम पे महीने दो महीने वर्क करो ताकि आपकी बॉडी फिजिकली अच्छी तरीके से डेवलप हो जाए। और डेवलपमेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कंसिस्टेंसी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक दिन अच्छा वर्कआउट करोगे, अगले दिन नहीं करोगे, कोई मतलब का नहीं है। छः दिन अच्छा वर्कआउट करो, संडे को रेस्ट ले लो, फिर वापस छः दिन अच्छा वर्कआउट करो, संडे को रेस्ट ले लो। वैसे तो ऑल्टरनेट डेज करोगे तो भी बेटर, तो भी अच्छा ही है, पर छः दिन छः बार कोई चीज़ को करोगे और तीन बार कोई चीज़ को करोगे तो डिफरेंस आपको खुद को पता है कि छः बार वाली चीज़ ज़्यादा बेहतर तरीके से होगी। तो वही चीज़ है। और बहुत ही शॉर्ट शॉर्ट वर्कआउट्स है। अगर जो स्टार्टर मोड वाला वर्कआउट था वो पंद्रह से बीस मिनट का था, ये बीस से पच्चीस मिनट का होगा या फिर आधे घंटे का होगा। आधे घंटे का वर्कआउट अगर आप पूरे चौबीस घंटे में से सिर्फ आधा घंटा अपनी बॉडी को दोगे तो आप लोग एक अच्छी नींद सोगे। आपको ऐसा लगेगा कि ठीक है, मैंने आज अपने बॉडी पे इतना ध्यान दिया है, आई कैन स्लीप वेल, मैं अपनी बॉडी की केयर कर रहा हूँ। तो यही था वीडियो गाइज, यही था मूवर मोड प्लान। अभी एक ही प्लान बाकी है, बीस्ट मोड प्लान, और वो सबसे तगड़ा वाला होने वाला है। तो अगर आप लोग मूवर मोड देख के आपको ऐसा लग रहा है कि अरे मैं ये आसानी से कर लूँगा, एक बार ट्राई करो। अगर नहीं आस-, आसानी से होता है तो इसी पे स्टिक करो। अगर बहुत ज़्यादा हार्ड लगता है तो इससे पहले वाले पे स्टिक करो। अगर आसान लगता है तो अगले वीडियो का वेट करो, अगला वाला वीडियो भी आ जाएगा जल्दी से। ये जो सीरीज़ है उसका अल्टीमेट जो गोल है वो वाला, वो लास्ट प्लान है मेरा इस प्रोग्राम का, बीस्ट मोड। तो वो अगर आपको देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन हिट कर दो, और मैं मिलूंगा आपको उस वाले प्लान के वीडियो में। तब तक के लिए पीस आउट, सी यू।